आपको सारे ही बैसिकली बहुत सारे MCQs आ सकते हैं तो यहां पर हम सारे ही डाइग्राम को अनलाइशेस करेंगे जितने भी आपके concept से regarding आपके diagrams के वो सारे यहां से clear हो जाएंगे तो चलिए start करते हैं मेरे जो पहला diagram है that is our relationship between income and demand ठीक है कि हमारे जो income और demand की relationship क्या होती है देखिए आपकी income और demand की relationship depend करता है कि आप कौन सा good use कर रहे हैं क्या आप एक inexpensive good use कर रहे हैं जिसे हम IN से denote करते हैं क्या आप एक normal good use कर रहे हैं जिसे हम NG से denote कर रहे हैं इदर और क्या या आप क्या कर रहे हैं एक inferior good use कर रहे हैं जिसे हम IG से show कर रहे हैं तो सबसे पहले बात कर ले हम inexpensive inexpensive good कौन से होते हैं जैसे आपके salt हो गया salt हो गया match box हो गया तो इनका जो basically क्या होता है आपकी income जितनी भी हो ठीक है इनके case में आपके inexpensive के case में आपकी income जितनी भी हो demand आपकी same की same ही रहती है माल लिजे आपकी income y1 है तब भी demand आपकी इतनी रहेगी ठीक है आपकी income y2 पहुंच गई इतनी बड़ी increase हो गई फिर भी आपकी इतनी रहेगी ठीक है अगर आपकी income y2 पहुंच गई और increase हो गई फिर भी आपकी जो basically demand है आपकी Q2 पही रहेगी clear तो basically आपको ये ध्यान में रखना है कि जो inexpensive goods होते हैं इनकी demand जो है constant रहती है even if income जो हमारी कम या जादा हो income भले बड़े या कम हो इसकी जो demand है वो constant ही रहेगी इसलिए इसका जो diagram है आपको straight line में show हुआ है तो अगर सब अलग से show करना चाहेंगे तो इसका diagram कुछ ऐसा बनेगा ये axis होगी उपर y axis होगी ठीक है यहाँ पे आपका basically income show होगी इस side और इस side आपका quantity demand show होगी ठीक है तो आपकी ये straight line से ऐसे show होगा clear हो गया दूसरा हमारा है normal good देखे normal good कौन से होते हैं जिनका अगर income बढ़ती है तो आपके demand भी बढ़ती है ठीक है और अगर income कम होती है तो demand भी कम हो जाती है वो होते हैं हमारे normal goods ठीक है तो उसका graph हर समय आपको पता है economics में जिसका relation positive होता है मतलब बढ़ने के साथ बढ़ता है दोनो variable बढ़ते हैं और दोनो variable का एक के कम होने से दूसरा भी कम होता है तो उसका graph हर समय आपको positive slope मिलेगा ठीक है यहां तो वो decreasing rate पर positive मतलब decreasing rate पर बढ़ सकता है यह increasing rate पर बढ़ सकता है तो यहां पर normal good उन्हों दोनों ही cases दे रखे है कि जब वो decreasing rate पर बढ़े मतलब increase तो होंगे होंगे income बढ़ने से जैसे जैसे आपकी income उपर rice होगी आपकी क्या है quantity demand भी rice हो रही है तो normal good में दोनों ही नोंने basically दोनों ही डाइग्राम एक normal good को शो कर रहे है ठीक है घर confuse मत हुएगा यह basically दोनों ही डाइग्राम आपके normal good को शो कर रहे है जो ऊपर वाला है आपका decreasing rate से बढ़ रहा है और नीचे वाला आपका increasing rate से बढ़ रहा है ठीक है मतलब demand जो है आपकी income बढ़ने के साथ यहां तो वो थोड़े धीरे से बढ़ेगी यहां हो सकता है वो बहुत ली बहुत ज़्यादा increasing rate पर बढ़े ठीक है तो I hope I am very very clear तो यह दोनों basically diagram आपके किसके है normal good के हैं नेक्स्ट है आपका that is a inferior good तो inferior good basically कौन से होते हैं inferior good वो होते हैं जैसे आप income आपकी माल लीजे बढ़ जाती है तो demand उसकी कम हो जाती है तो negative relationship है तो negative relationship का जो graph है इन्होंने backward sloping से रखा है ठीक है यह backward sloping है अगर आप गोईगी graph ऐसे बनता है तो this is a backward sloping graph ठीक है तो जो demand है income के साथ क्या होती है कम होती है तभी क्या है आपकी basically बढ़ती income के साथ कम होती है इसलिए इसका backward sloping graph है ठीक है अब आप बोलेंगे कि sir इसका backward sloping का क्या मतलब है देखिए इसका मतलब यह है कि माल लीजे पहले आपकी income इतनी तो demand आपकी इतनी थी ठीक है फिर आपकी income इतन वो demand बढ़े लेकिन बाद में inferior good के case में ऐसा होगा क्योंकि आप ultimately उससे बोर हो जाएंगे क्योंकि वो good थोड़े inferior है आपको पसंद नहीं आएंगे तो long term में अगर आपकी income बढ़ती रहती है तो आपकी definitely जो है आपकी जो demand है वो आपकी कम होती रहेगी इतना pass आता जाएगा उसनी आपकी basically यहाँ पर demand क्या है जो है कम होती जाएगी backward shift करती रहेगी clear हो गया ठीक I hope it is very very clear चलिए तो next diagram है आपका तो यह diagram आपको clear हो गया होगा अच्छे से next diagram आपका है that is a case of substitute goods ठीक है that is a case of substitute goods तो basically substitute goods इसका example दे रखा है इनोंने demand for tea and coffee basically tea और coffee क्या है basically क्या है आपके substitute goods है substitute goods का मतलब होता है कि अगर माल लेजे tea available नहीं है तो आप coffee से काम चला लेंगे तो होगा क्या माल लेजे tea का price बढ़ रहा है माल लेजे coffee का price बढ़ रहा है coffee का price उपर चला गया तो demand of the tea क्या होगी बढ़ जाएगी मतलब इसके price बढ़ने से इसकी demand जो है बढ़ रही है तो basically इसका price बढ़ रहा है coffee का तो demand किसकी बढ़ रही है टीकी बढ़ रही है मैंने economics में जब भी बताया था जब भी आपकी arrows इस सेम जगा होंगे मतलब दोनों की relation positive होगी तो हर समय जो graph है वो upward sloping होता है तो obviously बात है य I hope I am very very clear till here चलिए next that is a complimentary goods complimentary goods होते हैं जो एक साथ demand किये जैसे petrol और car okay अगर petrol नहीं है तो car नहीं होगी अगर car है तो petrol का use नहीं है basically अब कहने का मतलब है अगर इन दोनों का case लिया जाए तो दोनों ही जरूरी है ठीक है तो अगर माल लीजे पहले जो price इतना सा petrol का तो demand इतनी थी ठीक है यह देखिए आप इसको यहाँ पर join ऐसे कर रहा है ठीक ग्राफ downward sloping है ठीक है तो एक चीज़ बढ़ रही है दूसरी चीज़ कम हो रही है जब negative relationship है तो क्या होगा आपका जो ग्राफ है वो नीचे downward sloping आएगा इसलिए इसका downward sloping है ठीक है तो कह सकते है कॉंप्लिमेंटरी गूर्स में negative relationship होती है तो MCQ आ सकता है कि कौन से गूर्स म upward sloping always ठीक है चलिए next that is a very simple that is law of demand I hope आपको यह सब clear होगा ठीक है law of demand very simple है कि कि किसी भी good का जब price बढ़ता है तो उसकी quantity demand fall हो जाती है और जब price कम हो जाता है तो उसकी quantity demand बढ़ जाती है तो basically इसमें भी देखे है आप negative relationship है एक चीज़ बढ़ रही है दूसरी चीज़ कम हो तो उसका भी graph कि 100% क्या होगा downward sloping होगा तो देखें यहां पर downward sloping आपका है टीक है demand का है जो आपका downward sloping है और दूसरी बात है देखें जब आपका price 100 था तो demand कितनी थी आपकी 1 थी जब price कम हो गया तो demand कितनी होगी 4 होगी let's suppose वापिस price जब 1 हो जाएगा तो demand फिर से क्या ह जाएगी आपकी मालो price 100 पहुंच गया तो demand फिर से वापिस आपकी 1 पर पहुंच जाएगी तो कहने का मतलब है कि जब price बढ़ता है तो quantity demand कम होती है और जब price fall हो जाता है तो quantity demand बढ़ जाती है तो very simple आपको I hope it is very very clear बहुत simple है यह तो okay next देखिए positive कई बार क्या होता है demand का positive भी होता है तो positive sloping demand का मतलब upward sloping यह किस case में होगा जैसे माली जे given goods हो गए आपके ठीक है articles of snob deal के हो गए है ठीक है जो snob deal के articles होते है मतलब बहुत ही जो महेंगी articles होते है ठीक है rare होते है तूसरी बात है एक होता है आपका status symbol से related है okay status symbol आपको लगता है कि महेंगी चीज ही ज्यादा prefer करनी चाहिए या महेंगी चीज से आपका status symbol बढ़ रहा है तो आपका उससे फिर price है मतलब नहीं कर प्राइस और महेंगा होते है और उसकी demand बढ़ेगी क्यों क्योंकि वो status symbol show करेगा दूसरी बात है snob deals है rare items है तो rare items का mainly क्या होता है जो price high पे है उसकी demand ही ही रहत होता है next that is a movement along the demand का मतलब होता है जब price की change होने की वज़ा से जो quantity demand में basically आपके फरक पड़ता है या change होती है ठीक है तो मालीचे पहले ही आपकी P1 थी तो इतनी थी अब आपका जैसे ही price उपर गया तो आपकी quantity demand पीछे shift हो जाएगी यहां आ जाएगी ठीक है यहां पर यहां तो आप उपर जाएंगे उपर जाएंगे कब जब आपका price उपर चला जाएगा और नीचे कब आएंगे जब आपका price क्या हो गया कम हो जाएगा ठीक है तो basically जब आप नीचे आते हैं उसे क्या बोलते हैं expansion तो अगर question आएगा कि जो अगर आप A1 से A2 पे जा रहे है तो यह क्या शो कर रहा है यह आपका expansion शो कर रहा है अगर आप A1 से A3 में जा रहे हैं तो यह contraction शो कर रहा है ठीक है यह आपको जहान में रखना है next आपका that is a very very important EU MU graph देके इसके base पे बहुत important है यह आपके questions कुछ आ सकते हैं ठीक है कि क्या आपके basically relationship है तो very simple है ठीक है जब in the single commodity case जब आप एक ही commodity case खरीते हो तो consumer कैसे आपके equilibrium attain करेगा वेरी simple जब उसका price किसके बरावर हो जाएगा उसकी marginal utility के बरावर हो जाएगा तो यह देख पा रहे हैं प्राइस देख पा रहे हैं ठीक है यह आपकी है marginal utility तो यहां पर strike कर रहा है तो यह का equilibrium point आएगा तो मालीज आपका question आगर आपका question आपको दे दिया जाता है diagram दे दिया जाता है जिसमें आपका यह price हो गया यह आपका mu हो गया ठीक है तो यह पूछ लेगा कि आपका कौन से point पर basically आपका equilibrium होगा तो very simple जहां पर दोनों strike करेंगे यहां आप कह सकते हो जहां पर price और marginal utility इस point पर equal हो जाएगी तो आपकी जो three है वो आपका basically क्या हो जाएगा equilibrium quantity हो जाएगी और यह हमारा equilibrium price हो जाएगा ठीक है I hope I am very very clear चलिए next that is indifference curve देखें indifference curve क्या होता है यह आपका downward sloping होता है ठीक है ध्यान रखिएगा okay from left to right दूसरी बात है कि यह क्या होता है combination of two good होता है देखें यहां पर clothing है और आपका units of food है तो basically यह combination है clothes के और food के मतलब यह a point क्या show कर रहा है मतलब आप kuch 10 units आपके clothing के ले रहे हैं और one unit आपके किसके ले रहे है food के ले रहे है तो आपका यह ten और one हो गया ऐसी जो B है वो क्या शोग कर रहा है seven नसके ले रहे है अप ठीक है और यह two इसके ले रहे है और एक बाद ध्यान रखीगा, जितने भी points है, जितने भी points है, basically, ये A, B, C, और D, ये same satisfaction show कर देते हैं, ठीक है, it provides the same satisfaction to the consumer, तो अगर question आता है, कि इसमें सबसे आदा satisfaction कौन सा provide कर रहा है, तो आप बोलेंगे, all the points are giving the equal satisfaction to the consumer, लेकिन हाँ, इसमें जो combinations अलग-अलग है, इसमें जैसे 10 और 1 का combination, मैंने बताया था आपको, ठीक है, इसमें आपका basically 7 और 2 का combination है, देखिए, यहाँ पे 7 है और यहाँ पे 2 है, ऐसी C point पे कहा है, 5 और 3 का combination है, ठीक है, ओके, और D पे आपका 4 और 4 का combination है, ठीक है, अलग-अलग combination है, लेकिन satisfaction का है, सेम है सबका, तो basically यही होता है, इंडिफरेंस कर्व, next आपका इंडिफरेंस मैप, देखिए, इंडिफरेंस मैप बहुत सिंपल है, ठीक है, इंडिफरेंस मैप में क्या है, बिसिकलि आपको ध्यान में रखना है, इंडिफरेंस मैप, इंडिफरेंस मैप, इंडिफरेंस मैप का है, अब देखिए, आ जाते हैं, बजट लाइन, तो बजट लाइन भी क्या होता है, combination of two good's होता है, जो consumer, जिसके budget में होता है, या consumer, जिसको afford कर सकता है अपनी given income के साथ, ध्यान रखेगा ओपर वाला indifference curve क्या शो करता था same satisfaction शो करता था हना ये क्या शो करता है कि जो consumer खरी सकता है consumer की जो purchasing ability है तो ध्यान रखेगा यहाँ पर यह सारे points क्या है consumer खरी सकता है अब यह अलग-अलग combination है दोनों goods के इन सब पे ठीक है जो पहला है आपका that is your 5 और 0 मतलब सिर्फ आप क्या खरीद रहे हैं सिर्फ clothes सी ले रहे हैं और यहाँ पर food कोई भी ले नहीं रहे दूसरा point आपका देखिए ऐसो join कर देंगे आप join कर सकते हैं ऐसे तो आपका 4 और 2 मतलब 4 units आपके इसके ले रहे हैं आप सिर्फ और सिर्फ क्या ले रहे हैं यहाँ पर यहाँ पर इस यह दुन यह एक्स्ट्रीम पॉइंट है यहाँ पर सिर्फ आप ले रहे हैं और यहाँ पर सिर्फ आप फूड ले रहे हैं टैक है 10 units of food and here you are taking 5 units of clothing तो यहाँ पर अलग-अलग combinations आपको देखने को मिल रहे हैं ठीक है फिर से बता रहा हूँ एक यह combination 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 तो इस अधिशन दिफरेंट combination विच आप कंजूमर कैन बाए given is income of the two goods of two different groups के different combinations है जो कंजूमर खरीच सकता है अपने given income के साथ तो यह होती है हमारी budget line और यह straight line होती है ठीक है इसा straight line क्योंकि हमारी income है वो constant है क्योंकि हर किसी में जो combination income इस पे भी इतनी income लगेगे इस पर इतनी इंकम लगेगे इस पर इंकम उसकी सेम ही रहेगी और वो सारी यूज़ करेगा तो इसके लिए इसकी वज़ा से इसकी जो line हो straight होती है ओके next है consumer equilibrium in difference curve के case में very simple यह आपका क्या है budget line है ठीक है और जहां पे जो ic curve है आपका यह जो ic curve है यहां पे tangent होगा यहां पे tangent है तो यह हमारा equilibrium point होगा मतलब जहां पे budget line है आपको kL जो आप budget line रहा है तो दो पॉइंट पर पॉसिबल नहीं होता ठीक है उसी एक पॉइंट करता है उसीक। आईसी तो आर्शच मोन बजेटलान को टैंजेंट होती है है यह सबसे ओपर वाली जो कि CRAV है वह सब्सक्री और वह की लिकान होता है क्यों होता है तो इस पर और यह Color A convex to the origin ठीक है यह आपको ध्यार में रखनी है चलिए ओके next that is your very very important देखी यह बहुत बहुत important है इसके base पर definitely आपको हो सकता है कि question देखने को मिले तो यह क्या है आपकी elasticity find करनी है demand की using the geometric method तो यह geometric method है तो इसमें होता है basically आप ऐसे ध्यार रखेगा L over you love you L over you lower portion upon upper portion तो देखी अगर split point निकालेंगे तो यह less than one है यह less than one क्यों है क्योंकि इसका जो नीचे portion है आपकी ठीक है जो इसके जो नीचे portion है वो क्या है आपका CB तो CB upon इसके जो उपर portion है वो क्या है AC ठीक है तो यह छोटा है यह बड़ा है तो obviously बात है less than one आएगा इसलिए इसकी elasticity क्या है यहाँ पर less than one है ठीक है यहाँ पर equal है मतलब आपका यह जो DB है वो किसके equal होगा आपके AD के बराबर ठीक है तो don't divide होगे equal है क्योंकि one आजाएगा तो यहाँ इसलिए one है ठीक है यहाँ पर निकालेंगे तो इसका जो lower है वो आपका lower क्या है आपका EB है ठीक है और इसका जो upper क्या है वो AE है तो इसको जब divide करेंगे क्योंकि उपर वाला बड़ा है तो definitely greater than one होएगा यह simple fractions आप questions करते थे अच्छा आप extreme point देख लेते हैं कि यह वाला और यह वाला देखिए इसमें zero क्यों है दियान रखेगा lower over upper तो इसके जो lower वाला कुछ इसके नीचे है कुछ नहीं है इसके नीचे कुछ नहीं है तो ऊपर zero आ गया ठीक है इसके अपर तो पूरी line ऊपर अपर है AB तो इसलिए यह इसका zero आ गया क्योंकि इसके नीचे कुछ नहीं था B point के नीचे कुछ नहीं था इसलिए हमने zero ले लिया इसके ऊपर तो पूरी line नहीं है AB इसलिए AB आ गया तो zero upon AB क्या होगा जिरो होगा और यहीं बात करें हम इस पे ठीक है इसके ऊपर देखिए अब क्या है, lower upon यह होता है, value lower upon upper portion तो lower इसके नीचे पूरा क्या है, AB AB आ गया, ठीक है, इसके ऊपर कुछ है, नहीं है तो zero, तो आपको पता है किसी के नीचे fraction में zero होता है, तो उसकी value क्या होती है, infinite होती है तो यह value infinite हो जाएगी, तो इसलिए इसका जो है, basically आपकी यह value है, infinite है, तो extreme point नीचे वाला equal to zero, उपर वाला infinite, बीच वाला equal to one, और यह नीचे वाला less than one, और यह उपर greater than one, I hope यह आपको clear हो गया होगा अब इसकी elasticity, ठीक है next, that is, I question आ सकता है, जो perfectly आपका inelastic होता है, perfectly inelastic में graph कैसा होता है, it is always parallel to y-axis, कहने का मतलब होता है, inelastic का मतलब होता है, मतलब elastic खिच नहीं रहा, खिचावट नहीं आ रही, मतलब price बले बड़े या कम हो, मतलब उपर भी जाता रहे, नीचे भी जाता रहे, demand उसकी same to same रहेगी, ठीक है, inelastic है, मतलब खिचावट नहीं है, और यह perfectly है, तो straight line आएगी बलकुल, ठीक है, perfectly में ध्यान रखना straight line आत लेकिन एक, जो elastic के case में, parallel to x-axis होगी, और inelastic के case में, parallel to y-axis होगी, ठीक है, चलिए, next है, आपका, that is a backward sloping supply curve, very very important, कि हमारा जो backward sloping supply curve क्या होता है, देखिए, यहाँ पर क्या है, आपका backward slop क्या है, मतलब supply है, backward sloping होती है, यह किसके case में होती है, supply of labor, ठीक है, supply of labor के case में होत supply होती है, तो आप बोलेंगे supply of labor, मैं आपको example से समझाता हूँ, ठीक है, होता क्या है, इसका कहने का मतलब है, जैसे ऐसे उसकी wage rate बढ़ती जाती है, उसकी, मतलब, उसकी जो, क्या कहते है, जो supply है, labor की कम होती जाती है, अब यह आप बोलेंगे, सरी possible कैसे है, आपको example देत हूँ, तो आपको लगता है, वो प्योन की नौकरी करेगा, बिल्कुल नहीं करेगा, तो अगर हम सारे ही, पूरे economy में, सब की अगर labor की जो wage rate है, एक limit से अगर बहुत जदा बढ़ा देंगे उपर, तो उसकी supply क्या होती, कम उन्हें लग जाएगी, वो फिर क्या करेगा, अ एक limit से starting में price अगर बढ़ेगा, तो हो सकता है, initially क्या हो, उसकी supply बढ़े, तो देखें, initially supply बढ़ रही है, ठीक है, T point तक maximum पहुंच गई है, लेकिन इस point से अगर उपर आप और बढ़ाते जाएंगे, wage rate और बढ़ाते जाएंगे, तो इसकी supply जो है, कम होती जाएगी, तो जो labor की supply है, labor की supply जो आपकी है, कम हो जाएगी, एक particular price पे, एक particular wage rate के बाद, अगर आप फिर भी उसकी wage rate बढ़ाते जाएंगे, तो definitely क्या हो जाएगी, उसकी supply क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, ठीक है, labor में, labor की supply, तो आपको ध्यान रखना, किस case में होता है, basically, supply of labor के case में यह follow होता है, ठीक है, next है very very important, that is how equilibrium price and quantity, तो यहाँ पे, जहाँ पे very simple, जहाँ पे demand curve आपका supply curve को intersect करता है, यह हमारी supply curve है, यह हमारी demand curve है, ठीक है, तो जहाँ intersect कहां कर रहा है, e point पे, तो यह हमारा basically क्या हो जाएगा, equilibrium point हो जाएगा, ठीक है, यह हमारा क्या हो जाएगा, equilibrium point हो जाएगा और जब इसको यहां से match देंगे तो यह विरम प्राइस और उसे नीचे match कर देंगे तो यह विरम quantity हो गई अब यह उपर एकसस supply होता है वेरी सिंपल क्योंकि यहां पर supply जादा है demand पीछे है तो यहां पर supply ओपर क्या है supply जादा हो नीचे घिमाड ज्याता होता है और पर के सप्लाइज जदा होती है fund